बच्चों, कैसे हैं आप सब? क्लास टेंथ की मैथ्स की क्लास में स्वागत है बच्चों आप लोगों का। और हम पढ़ रहे थे इकाई सिक्स त्रिभुज। प्रश्नावली सिक्स पॉइंट थ्री बच्चों हम लोगों ने स्टार्ट कर दी थी और इसके क्वेश्चन नंबर सेवन तक के प्रश्न हम लोगों ने हल कर लिए हैं। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट से। बच्चों, <clears throat> आठवां प्रश्न बच्चों, समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी की बढ़ाई गई भुजा ए डी पर स्थित ई एक बिंदु है तथा बी ई भुजा सी डी को एफ पर प्रतिच्छेद करती है। तो हमें दर्शाना है या दर्शाइए कि त्रिभुज ए बी ई समरूप है त्रिभुज सी एफ बी के। ठीक है, तो आइए इस प्रश्न को कैसे हल करना है देखते हैं। तो बच्चों ये हमारा एक समानांतर चतुर्भुज है ए बी सी डी, इस तरीके से बनेगा। अब इसमें प्रश्न में दिया है ए डी भुजा को हम आगे ई तक बढ़ाते हैं। ठीक है, तो बढ़ाई गई भुजा ए डी पर जो है ये ई एक बिंदु है और जो बी जो ये ई बिंदु है बच्चों ये सी डी भुजा को बी ई को मिलाते हैं जब तो एफ बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है, ऐसा प्रश्न में दिया गया है। तो यही चीज़ जो दिया है बच्चों पहले हम वो लिख लेंगे। तो सबसे पहले लिखेंगे कि ए बी सी डी एक समानांतर चतुर्भुज है। ठीक है, और भुजा ए डी को ई तक बढ़ाया गया है, बी ई और सी डी एक दूसरे को एफ पर प्रतिच्छेद करते हैं करते हैं। ठीक है, तो <clears throat> ये समझ में आ गया बच्चों। ये प्रश्न में जो दिया है बस वही लिखा गया है। अब जो हमें सिद्ध करना है वो लिखेंगे। यहाँ पे आप लिख सकते हैं पहले दिया है, फिर इसके बाद सिद्ध करना है, फिर इसके बाद आपकी आएगी उत्पत्ति। तो सिद्ध क्या करना है बच्चों, त्रिभुज ए बी ई समरूप है त्रिभुज C F B. A B E यानी ये जो ये बड़ा वाला त्रिभुज है ये किसके समरूप है, सी एफ बी, सी एफ और बी, यानी ये बड़ा वाला त्रिभुज इस छोटे वाले त्रिभुज के समरूप है। ये हमें प्रूफ करना है। तो इसके लिए बच्चों ध्यान दीजिए, उत्पत्ति अब आप लिखिए। अब चूंकि ए बी सी डी क्या है, एक समानांतर चतुर्भुज है, एक समांतर चतुर्भुज है।
ये समानांतर चतुर्भुज है बच्चों ना, तो बी सी जो है वो ए डी की क्या होगी, समानांतर होगी, है ना। तो बी सी जो है, बी सी समानांतर है ए डी। ये यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, बी सी ए डी के समानांतर है। अब चूंकि ये दो समानांतर हैं और बी ई एक तिर्यक रेखा है, ठीक है, देखिए बच्चों बी ई क्या है, एक तिर्यक रेखा है, तो तिर्यक रेखा काट रही है ना, तो यहाँ पे लिख दीजिए बी सी समानांतर है ए ई। अभी ए डी के समानांतर है तो ए ई के भी तो समानांतर होगी, और उसे बी ई जो है वो एक तिर्यक रेखा है, रेखा है, ठीक है। अब क्या करना है, अब चूंकि ये तिर्यक रेखा है तो ध्यान से देखिएगा बच्चों, यहाँ ध्यान दीजिए बच्चों, चूंकि ये ये दो समानांतर रेखाएं हैं, उनको एक ये तिर्यक रेखा प्रतिच्छेद कर रही है, तो ये वाला कोण, ये वाला कोण इस कोण के बराबर होगा, ठीक है। समझ में आया क्यों? क्योंकि ये क्या है, एकांतर कोण है, ठीक। अब ये और ये इसके बराबर हो जाएगा ना, तो यानी इस तरह इसके लिए लिखेंगे बच्चों कोण ई बी ई बी सी बराबर है कोण ए ई बी, ए ई बी, ठीक है। ई बी सी यानी ये वाला कोण, ए ई बी यानी ये वाले कोण के बराबर। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये जो यहाँ पर हमने लिया है ना ई बी सी, इसकी जगह हम एफ बी सी भी लिख सकते हैं। ई बी सी की जगह कोण एफ बी सी भी लिख सकते हैं। इसको यहाँ की जगह हमने यहाँ तक लिया, लेकिन एंगल हमारा यही है, तो ये बराबर है कोण। यहाँ पे यहाँ लिखना पड़ेगा, ये कौन से कोण है, एकांतर कोण, एकांतर कोण है, ठीक है। ये दोनों आपस में बराबर हो गए, ये ए ई बी के, ठीक। अब इसके बाद बच्चों यहाँ ध्यान दीजिए, ये कोण ए कोण सी के बराबर होगा, ठीक है। क्यों बराबर होगा? क्योंकि ये हमारा एक समांतर चतुर्भुज है, तो इसके आमने सामने के कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। कोण ए बराबर कोण सी होगा, कोण बी बराबर कोण डी होगा, तो कोण ए बराबर कोण सी, क्यों? क्योंकि ये सम्मुख कोण है, ठीक है। अब दो कोण हमें बराबर मिल गए हैं बच्चों, तो कोण कोण जो समरूपता की उप कसौटी है उससे दोनों त्रिभुज हमारे क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। तो लिख दीजिएगा, अतः समरूपता की उपकसौटी, एंगल एंगल यानी कोण कोण से त्रिभुज ए बी ई समरूप होगा त्रिभुज सी एफ बी के। ठीक, यही हमें प्रूव करना था। ए बी ई यानी ये बड़ा वाला त्रिभुज जो है वो छोटे वाले त्रिभुज के समरूप होगा, यही हमें प्रूव करना था, यही सिद्ध करना था। ठीक, समझ में भी आ गया होगा बच्चों आप लोगों को। आगे बढ़ते हैं। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइन है, आकृति six point three nine three nine कौन सी आकृति है? ये वाली हमारी आकृति है। तो इसमें ए बी सी और ए एम पी दो समकोण त्रिभुज हैं, जिनके कोण बी और एम क्या है, समकोण, यानी बी और एम क्या है, समकोण है बच्चों। तो हमें सिद्ध करना है कि त्रिभुज ए बी सी यानी ये ए बी सी ये वाला त्रिभुज और A M P, A M P, A M P यानी ये वाला त्रिभुज, ये त्रिभुज जो है आपस में क्या है, समरूप है। और अगर समरूप है तो ये दूसरा इसका पार्ट है कि उसकी भुजाएं क्या होंगी, समानुपाती, समान अनुपात में होंगी। ठीक है, तो अब इसके लिए इसी में देख लीजिए आप लोग कैसे करना होगा, क्योंकि पहले ये जिन त्रिभुजों के लिए लिखा है आप उनको लेके चलिएगा। सबसे पहले वो लिख लीजिएगा जो जो चीज़ें दी हुई हैं, इसके बाद लिखिएगा त्रिभुज ए बी सी में और ए एम पी में जिनको हमें सिद्ध करना है। तो इसमें कोण ए जो है बच्चों दोनों में शामिल है, तो कोण ए बराबर कोण ए हो जाएगा और कोण एम बराबर कोण बी हो जाएगा, क्योंकि दोनों 90 डिग्री दिए हुए हैं, समकोण है ना। हम्म, तो जब दो कोण बराबर हैं तो कोण कोण समरूपता की उपकसौटी से दोनों त्रिभुज क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे, है ना आसान। तो इसको इस तरीके से हल कर लीजिएगा। अब चूंकि समरूप आ गए हैं तो भुजाएं क्या होंगी, संगत अनुपात में होंगी। तो क्या हो जाएगा बच्चों, सी ए बटे ए, ए पी या पी ए बराबर हो जाएगा बी सी, ठीक है, बी सी बटे एम पी। बस ये भुजाओं को संगत अनुपात में लिख दिया है। तो ये नौवां क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बता दिया है, आप कर लीजिएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की ओर। सी डी और जी एच क्रमशः त्रिभुज कोण ए सी बी और कोण ई जी एफ के ऐसे समद्विभाजक हैं कि बिंदु डी और एच क्रमशः त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज एफ ई जी की भुजाओं ए बी और एफ ई पर स्थित हैं। यदि त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज एफ ई जी, तो दर्शाना है हमें कि ये भुजाएं अनुपात में होंगी और ये दो त्रिभुज जो हैं वो अनुपात में होंगी।
बच्चों, हल करने के लिए जैसे ये दिया है, हम इसमें दो त्रिभुज मान लिए ए बी सी और एफ ई जी, ठीक है। ए बी सी और एफ ई जी जो दो त्रिभुज हैं, और ये सी डी और जी एच जो है वो क्या है, दो ऐसी रेखाएँ हैं, ऐसे समद्विभाजक हैं जो इस सामने वाली भुजा को दो बराबर भागों में बांट रहे हैं, ठीक है। बिंदु डी और बिंदु एच जो है वो भुजाएँ ए बी और एफ ई पर स्थित हैं, ये प्रश्न में दिया हुआ है, ठीक। तो यही चीज जो चीज दी हुई है बच्चों वो सबसे पहले हम लिख लेंगे। दिया है त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ई जी एफ में सी डी कोण ए सी बी का समद्विभाजक है और जो जी एच है वो कोण ई जी एफ का समद्विभाजक है। ये प्रश्न में ही दिया हुआ है बच्चों, वही हम लोगों ने लिखा है। और साथ ही क्या दिया हुआ है कि त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज एफ ई जी के। ये चीज़ें हमें बच्चों दी हुई हैं, ठीक। अब इसके बाद हमें जो सिद्ध करना है वो लिखेंगे। तो सिद्ध क्या करना है, तीन चीज़ें सिद्ध करनी है। सी डी बटे जी एच बराबर है ए सी बटे एफ जी। फिर दूसरा क्या सिद्ध करना है बच्चों, ये तो पहला हो गया, और दूसरा सिद्ध करना त्रिभुज डी सी बी समरूप है त्रिभुज एच जी ई के। और तीसरा सिद्ध करने के लिए है त्रिभुज डी सी ए समरूप है त्रिभुज एच जी एफ के। ये हमें सिद्ध करना है बच्चों। तो यहाँ पर अब इसके बाद हम उपपत्ति लिखेंगे। तो त्रिभुज ए बी सी में बच्चों सी डी जो है वो ए सी बी का समद्विभाजक है। जो सी डी है वो ए सी बी यानी इस कोण का समद्विभाजक है, ठीक। कोण को तो बराबर भागों में बांट रहा है। तो चूंकि त्रिभुज ए बी सी में सी डी जो है वो कोण ए सी बी का समद्विभाजक द्विभाजक है, ठीक है। अब समद्विभाजक है यानी कोण A C B, A C D, sorry A C D यानी ये वाला कोण, ठीक, बराबर हो जाएगा कोण डी सी बी। समझ में आ रहा है बच्चों? और ये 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 कोण इसके बराबर, ठीक है। तो यानी इसको क्या लिख सकते हैं, हाफ ए सी बी, ठीक है। ये पूरे कोण का समद्विभाजक ये प्रश्न में ही दिया हुआ है। अब इसी प्रकार से दूसरे त्रिभुज के लिए भी हो जाएगा। त्रिभुज ई सी एफ में E G F, E G F, ठीक है, इस वाले त्रिभुज में। इस, अब इसमें क्या हो जाएगा, क्योंकि जी एच क्या है, जी एच कोण एफ जी ई का समद्विभाजक है, ठीक है, ये जो है दिया हुआ है, यानी ये कोण इस कोण के बराबर होगा। समझ में आ रहा है? तो बस इसी को लिखना है आपको। एंगल एफ जी एच बराबर, यानी एफ जी एच यानी ये वाला एंगल बराबर है एंगल एच जी ई, और ये दोनों बराबर हैं किसके, हाफ एफ जी ई के, ई के, ठीक है। अब बच्चों यहाँ ध्यान दीजिए, ये वाला कोण इसके बराबर हो जाएगा और ये वाला कोण भी इसके बराबर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये ए सी बी ही ई एफ जी ई के बराबर है। क्यों बराबर है? क्योंकि दिया हुआ है कि दोनों त्रिभुज क्या है, समरूप हैं। तो यहाँ पे लिख दीजिएगा कोण ए सी डी बराबर कोण ए सी डी यानी ये वाला कोण, कोण F G H, F G H तथा ये वाला कोण जो हमने ज्ञात किया है डी सी बी बराबर कोण एच जी ई। क्यों? यहाँ पे कारण लिख दीजिएगा, क्योंकि त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज F E, F E जी के, ठीक है, और कोण ए सी बी बराबर है कोण एफ जी ई, यानी ये वाला कोण इस वाले कोण के बराबर है, ठीक। तो इसका हाफ हाफ भी जो है वापस में क्या होंगे, बराबर हो जाएंगे। अब बच्चों त्रिभुज डी सी ए तथा त्रिभुज एच जी एफ में, अब उसमें देखेंगे तो चूंकि हमने सिद्ध कर दिया है कि कोण ए सी डी बराबर है कोण एफ जी एच, है ना, सिद्ध कर दिया है अभी अभी हम लोगों ने एफ जी एच के, और कोण ए बराबर है कोण एफ। क्यों, क्यों बराबर है कोण ए कोण एफ के बराबर क्यों है? क्योंकि त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज एफ ई जी के दिया है। तो ये जब दो कोण बराबर हो गए बच्चों तो समरूपता का जो उपप्रमेय है एंगल एंगल वाला, उससे दोनों त्रिभुज क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। तो लिखेंगे अतः समरूपता के उपगुण धर्म एंगल एंगल से त्रिभुज डी सी ए समरूप त्रिभुज एच जी एफ। ठीक है, ये हमें एक प्रूफ करना था, यही सिद्ध करना था। आ, आ, ये हो गया। इसके बाद फिर बच्चों ये तो हमने प्रूफ कर दिया। इसके बाद फिर दूसरा भी दिया हुआ है हमें, चूंकि ये समरूप हो गए हैं दोनों, तो इसका मतलब है इनकी भुजाएं क्या होंगी, संगत अनुपात में होंगी, यानी सी डी बटे जी एच बराबर ए सी बटे एफ जी। ठीक, ये भी समरूपता के नियम से तो यहाँ पे लिख दीजिएगा चाहे तो, त्रिभुज समरूप है इसलिए संगत भुजाएं जो है वो समान अनुपात में होंगी। ठीक, अब इसके बाद चूंकि ये भुजाएं संगत अनुपात में हो गई, अब इसी तरीके से बच्चों त्रिभुज डी सी बी तथा त्रिभुज एच जी ई में, इसमें भी देखिए बच्चों, अब जब उन त्रिभुज को लेंगे तो कोण डी सी बी बराबर है कोण एच जी ई के ना, ये हम लोगों ने सिद्ध किया है अभी ऊपर, तो और कोण बी बराबर है कोण ई के। जब तो चूंकि दो एक कोण बराबर हो गए तो कोण कोण वही ये इस इसी उपगुण धर्म से एंगल एंगल वाले से समरूपता के त्रिभुज दोनों क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे लिख दीजिएगा आगे, अतः समरूपता उपगुणधर्म एंगल एंगल से त्रिभुज डीसीबी समरूप त्रिभुज एच जी ई। जो ये दो त्रिभुज लेके चल रहे थे ना बच्चों, वो दोनों क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। एंगल एंगल से दो कोण बराबर हो गए तो वो दोनों त्रिभुज क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। तो ये हमें प्रूफ करना था, यही तीनों चीज़ें हमें प्रूफ करनी थी। तो एक बार बच्चों चित्र में अच्छे से और एक बार देख के समझ लेते हैं। तो बच्चों पहले वाले में हमने क्या किया, ए ये वाला जो ये वाला त्रिभुज लिया है और ये वाला त्रिभुज लिया है। अब इस त्रिभुज में ये कोण ए कोण एफ के बराबर है, क्योंकि दोनों त्रिभुज हमारे क्या है, बड़े वाले समरूप हैं, तो कोण ए बराबर हो जाएगा कोण एफ के। और अभी अभी हम लोगों ने इसी में प्रूफ किया था कि ये वाला एंगल जो है इस वाले एंगल के बराबर है। तो जब ये दोनों एंगल बराबर है और ये कोण बराबर है तो दोनों त्रिभुज क्या हो जाएंगे, ये वाला त्रिभुज इसके समरूप हो जाएगा और इसकी भुजाएं समान अनुपात में होंगी, जो कि हमने अभी लिखा है। इसी तरीके से बच्चों इस वाले त्रिभुज में भी हमने किया है त्रिभुज D C D C B, यानी इस वाले त्रिभुज के लिए, और एच जी ई इस त्रिभुज, सेम वही प्रक्रिया की है बच्चों। अब इसमें कोण बी कोण ई के बराबर है, ठीक है, कोण बी कोण ई के बराबर है और ये वाला हाफ वाला कोण ये वाले हाफ वाले कोण के बराबर है, जो कि हम लोगों ने अभी प्रूफ किया है। तो दोनों जब दो कोण बराबर हो गए तो समरूपता की उप कसौटी कोण कोण से जो है दोनों त्रिभुज, ये वाला त्रिभुज इसके समरूप हो जाएगा। समझ में आ गया ना बच्चों?
आगे बढ़ते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। तो आकृति 6.40 में ये जो हमारी आकृति बनी हुई है तो इसमें ए बी बराबर दिया हुआ है ए सी यानी ये भुजा इसके बराबर दी हुई है। एक समद्विबाहु त्रिभुज ए बी सी की बढ़ाई गई भुजा सी बी पर स्थित ई एक बिंदु है। तो यानी जो ये समद्विबाहु त्रिभुज यहाँ पे एक ये भुजा बढ़ाई ई एक कोई बिंदु है। ए डी लंब बी सी यानी ए डी यानी ये लंब है बी सी पर, इस भुजा पर लंब है और ई एफ़ लंब है ए सी ई एफ़ जो है वो इस पे लंब है। तो सिद्ध करना है कि त्रिभुज A B D A B D यानी ये छोटा वाला त्रिभुज जो है वो त्रिभुज E C F E C F के क्या है? वो समरूप त्रिभुज है, ठीक है? ये समरूप त्रिभुज ये हमें प्रूव करना है। तो बच्चों, इसके लिए जो है हम लोगों ने question number three seven question number seven जो किया था सेम वो भी इसी तरीके का है। एक बार चित्र इस पे गौर कर लीजिए। ये जो क्वेश्चन नंबर सेवन था, इसमें भी इसी टाइप का था। तो इस, इसमें बिल्कुल इसी टाइप का प्रश्न है ये भी। तो इसको भी इसी तरीके से हल करना है आपको। और ये आपका होमवर्क है, बन जाएगा बच्चों आप लोगों को। ये जो ग्यारहवां क्वेश्चन है, ठीक है? तो ये आप अपना होमवर्क समझिए और इसे आप करिए। और आगे के क्वेश्चन बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। इसके आगे के बचे हुए क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में हल करेंगे। और धन्यवाद बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बच्चों, आपको मेरा पढ़ाना पसंद आ रहा हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है बच्चों तो इसे सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि आपको नए वीडियोज़ मिलते रहें। और बच्चों, इन्हें दूसरे बच्चों को शेयर भी कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि यह एकदम फ्री है। इसका भरपूर लाभ लीजिए बच्चों। धन्यवाद बच्चों।